मुझे अपने हस्बैंड से उम्मीद भी नहीं था कि ये ऐसा कुछ करेंगे। मैंने अपने बच्चे के टिफ़िन में सुबह सुबह क्या दिया, आइए मैं आपको वीडियो में बताती हूँ। तो यहाँ पे जब मैं सुबह उठी और अंश के लिए इडली बना दिया तो अंश अंश का ये नया वाला ड्रेस आया है गाइस, जो येलो कलर का टी शर्ट पहना है। तो मैं है ना किचन है ना एक दिन पहले ही रात को क्लीन करके सोती हूँ ताकि सुबह उठूँ ना तो जल्दी जल्दी मेरा काम हो जाए। तो अंश के लिए मैं इडली बनाया तो अंश है ना रूखे सूखे मुँह आके बोल रहे हैं एकदम उदास हो के मम्मा मेरे लिए है ना आलू का फिंगर फ्राई बना दो ना प्लीज़ मम्मा। तो है ना मुझे ना पहले तो मैंने मना कर दिया कि मैं नहीं बनाऊंगी, जाओ अंश इडली बन गया, कौन इतना करता है, जाओ। तो वो फिर मुझे आया कि नहीं मेरा बच्चा बोला है बनाने के लिए। तो गाइस तो मैंने है ना आलू को पतला पतला कट कर दिया, उसमें दो चम्मच मैदा, तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल दिया था और मतलब उसमें है ना आलू में डाल के और उसके बाद मैंने है ना ऑयल में फ्राई करने के लिए रख दिया। एक बार आधा फ्राई करके निकाल लिया। ये कुड़कुड़ा कैसे बनेगा मैं आपको टिप्स बताती हूँ। फिर पाँच मिनट बाद फिर वापस उसी तेल में मैंने डाल दिया ताकि जो फिंगर फ्राई बन के निकले ना वो बिल्कुल भी सॉफ्ट ना हो। मैं आपको कभी डिटेल में वीडियो बताऊंगी, इतना टेस्टी बनता है। अंश सुबह भी एक खाया था तो बोल रहा था कि मम्मा बहुत ज़्यादा टेस्टी था। उसके बाद मैंने बगल वाली कढ़ाई में मखाने को मैंने फ्राई किया हुआ है, ठीक है, घी में, नमक में और थोड़ा सा काली मिर्च डाल के मैंने मखाना फ्राई कर दिया क्योंकि अंश को मखाना बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैं है ना दो टिफ़िन देती हूँ, एक तरफ मैं है ना इडली एक तरफ डाल दिया, उसके बाद फिंगर फ्राइज़ डाल दिया। फिंगर फ्राइज़ को खाने के लिए मैं टोमेटो का चटनी नहीं दूंगी, मैंने यहाँ पे बादाम का चटनी बनाया जो इमली के साथ, भले सॉरी इडली के साथ खा लेगा मेरा बच्चा, ठीक है गाइज। मैंने है ना उसके पापा को दे दिया क्योंकि ये रेड वाला टिफ़िन है ना थोड़ा सा हेवी है, मुझसे बंद नहीं होता है और है ना अंश को वो समझा दे कि क्या चीज़ कब खाना होता है। थोड़ा थोड़ा अगर बच्चा खा लेता है ना, पूरा भी खा के नहीं आता है तो हो जाता है कि चलो कुछ ना कुछ तो खाया, तीन बजे आता है बच्चा तो कुछ तो खा लिया, इसीलिए मैं दो टिफ़िन देती हूँ गाइस। तो सुबह सुबह है ना अंश को स्कूल जैसे ही अंश नीचे गया मैं है ना गैस जल्दी जल्दी साफ़ करने लगती हूँ पूरा है ना, क्योंकि गरम गरम गैस रहता है ना, जैसे तुरंत काम करो तुरंत साफ़ करो तो तुरंत किचन साफ़ हो जाता है। तो मेरा वही है, मैंने किचन साफ़ करके जैसे ही रूम में आई, देखी जा मेरा रूम भी क्लीन है, अंश तो स्कूल चला गया था। इसके डैडू का आदत है कि ये जब भी बेड पर से उठते हैं तो रूम क्लीन कर देते हैं। तो मेरा किचन साफ़ हो गया, मैं यहाँ पे बर्तन धो के रख ही दी। तब तक इसके डैडू है ना झाड़ू पोछा लगाने वाला जो मशीन है ना वो जो, जो उसको लगा दिया। तो अभी कितना बज रहा होगा गाइस, सात बज रहा है, ठीक है। तो मेरा घर भी डस्टिंग हो गया, बर्तन भी धो लिया, मैंने स्लैब भी पोंछ लिया और पूरा घर मैं डस्टिंग करके आ गई और इसके डैडू झाड़ू पोछा वाला मशीन लगा दिए। तो देख रहे हैं झाड़ू पोछा भी लग रहा है। और ये जो बाहर पेड़ रखा हुआ था पूरा है ना धूप पड़ने के कारण सूख रहा है, तो इसके डैडू का फेवरेट है। सात पंद्रह तक मेरा घर का सारा काम हो गया है क्योंकि मैं फटाफट फटाफट बिना टाइम टाइम गवाए मैं काम करती हूँ। यहाँ पे मैं डस्टिंग भी की, सारा घर का एक एक सामान मैंने डस्टिंग करके भी आ गई, क्योंकि मुझे ना ज़्यादा टाइम नहीं लगता। मैं रोज़ है ना हर चीज़ों पे हाथ फेरती हूँ, कोलिन वोलिन डाल के तो इससे क्या होता है ना कि मेरा घर ज़्यादा गंदा नहीं होता। यहाँ पे हम लोग तैयार हो गए। सात पंद्रह तक इसके डैडू है ना, चुकंदर का जूस बना रहे हैं और उसमें कुछ कुछ इन्होंने डाला है मिंट विंट। तो ये रोज़ सुबह बनाते हैं, इनको चाय पीना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, जूस ही ये सुबह पीते हैं। तो यहाँ पे है ना मैं ना मूंग का दाल फुला रही हूँ, क्योंकि मैं ना जिम से वापस आऊँगी तो इसके डैडू के लिए मूंग का थोड़ा सा चीला, दो चीला बना दूँगी पनीर डाल के, क्योंकि इसको डैडी को बहुत ज़्यादा पसंद है मूंग का चीला। वो जिम करते हैं ना तो उनको थोड़ा सा प्रोटीन चाहिए होता है तो मुझे देना पड़ता है। उसके बाद मैं आज जिम जाने वाली नहीं थी, मुझे है ना बहुत ज़्यादा आलस आ रहा था, लेकिन ये मुझे ज़बरदस्ती लेकर गए, बोले ना वर्कआउट करना चाहिए, नहीं तो बीमार पड़ जाओगे। मेरा झाड़ू पोछा भी लग रहा है, बर्तन भी धुल गया, घर का पूरा डस्टिंग भी हो गया, कैंडी यहाँ पे खेल रहा है जब हम लोग जा रहे थे वर्कआउट के लिए, और यहाँ पे मैं बाहर निकल गई और अंश के डैडू लॉक लगा रहे हैं, हम लोग वर्कआउट के लिए जा रहे गाइस। तो यहाँ पे अभी साढ़े सात हो रहा होगा। सोच लीजिए मैं घर का सारा काम करके अंश का इडली, मखाना, फिंगर फ्राई सब बना के मैं आई हूँ और नाश्ते की भी आधा तैयारी करके। इसके बाद यहाँ से नौ बजे जब हम लोग वापस जाएंगे, वापस जाते जाते यहाँ पे हम लोग कुछ है ना ऐप्स वर्कआउट कर रहे हैं या रामदेव बाबा का वर्कआउट करते हैं। जिम करने के बाद इतना हेवी हेवी जिम मारने के बाद इंसान थक जाता है। तो ये ये है ना पूरा जूता भी है ना प्लास्टिक में रख के ले जाते हैं, लाते हैं कि ताकि बैग गंदा ना हो। आते आते है ना साढ़े नौ हो गया, ये है ना थोड़ा सा फ्लावर लगा रहे थे और फ्लावर लगा के ये नहाने चले गए गाइस। फ्लावर लगाया, उसके बाद ये थोड़ा भी टाइम वे मतलब वो बर्बाद नहीं करते। अभी नौ पैंतालीस हो रहा है, ठीक है। ये अपना प्रोटीन शेक बनाया, ऑफिस चले गए, मतलब पाँच मिनट में नहाए और ऑफिस भी निकल गए। और मैं यहाँ पे फटाफट।